Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम laddoo gopal जी के लिए ये क्रोसिया से पोंचो बनाएंगे। इसे बनाना बहुत ईजी है, सिर्फ आप दो पट्टी बनाएं और ये पोंचो रेडी हो जाएगी आपकी। ये देखिए हमने कॉलर वाली पोंचो बनाई है, साथ में हमने मैचिंग की कैप भी बनाई है। इसे बनाना बहुत ईजी है। ये रहे हमारे पाँच नंबर के कान्हा जी, मैं आपको पहना के दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरह से ये आप इन्हें गले से पहना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। और अभी फिटिंग देखिए आप कितनी ज़बरदस्त आएगी, बहुत ही गजब की फिटिंग आती है। यहाँ से हम इसे ऐसे अच्छे से सेट कर देंगे और फिर आप देखें ये फ्रंट साइड से भी इनकी फिटिंग अच्छी आएगी और बैक से भी देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है। ये देखिए ये इस तरह से आएगा। यहाँ पे आप इनके गले पे ऐसे कॉलर को अच्छे से सेट कर सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla फिफ्टी, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये देखें कुछ इस तरह का इसका लुक आएगा, बहुत ही खूबसूरत है। ये हमने पाँच नंबर के कान्हा जी के लिए बनाया है और वीडियो में मैंने सभी साइज के लिए मेजरमेंट बताया हुआ है। आपको पता ही है कि मेरे पास सभी साइज के कान्हा जी हैं, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप वीडियो पूरी देखिए, आपको बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पे ये दो कलर में ऊन लिया है, साथ में हमने यहाँ पे 2.5 mm में क्रॉसिया हुक लिया हुआ है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। इससे हम अपनी पूरी ड्रेस बनाएंगे और अपने सेकंड कलर से हम यहाँ पे आउटलाइन करेंगे। ये देखें यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना होगा, किसी भी साइज में आप बना रहे हैं इस तरह से एक नॉट लगा के लूप बनानी होगी। ये देखिए हमने यहाँ पे एक लूप बनाई। अब इसमें अपने हुक को डालेंगे और यहाँ पे देखें हम चेन बनाएंगे। इसे मैंने टाइट कर दिया, इतना टाइट कि अपनी क्रोशिया हुक इस तरह से ऐसे सरकती रहे। अब यहाँ पे हमने चेन बनानी है। ये देखें ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, हमने यहाँ पे पांच चेन बनाई। इस तरह से हम यहाँ पे टोटल छब्बीस चेन बनाएंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आपको आगे बताऊंगी कि किस साइज में आपको कितनी चेन बनानी है। और ये मैं पाँच नंबर के लिए बना रही हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे टोटल छब्बीस चेन बना ली है। ये पाँच नंबर के कान्हा जी के लिए हमने छब्बीस चेन बनाई है। सभी साइज में आप देख लें कितनी कितनी चेन बनानी है। जीरो साइज के लिए आपने यहाँ पे आठ चेन बनानी है और एक नंबर में दस चेन बनानी है। ये देखें दो नंबर में चौदह, तीन नंबर में अट्ठारह, चार नंबर में बाईस, पाँच नंबर में छब्बीस, छः नंबर में तीस, सात नंबर में चौंतीस, आठ नंबर में अड़तीस, नौ नंबर में चौवालीस और दस नंबर में हमने साठ चेन बनानी है। तो चेन बनाने के बाद हमारा पैटर्न सेम रहेगा, चाहे आप किसी भी साइज के लिए बना रहे हैं। देखें किस तरह से हमने करना है। यहाँ पे ये जहाँ पे हमने चेन बनाई है यहाँ पे हम इस तरह से इसे ऐसे पकड़ लेंगे और पकड़ने के बाद यहाँ पे देखिए ये इस तरह से एक चेन एक्स्ट्रा करेंगे हम। किसी भी साइज में आप बना रहे हैं इस तरह से एक चेन एक्स्ट्रा करना है। और फिर देखिए इस तरह से हमने किया। अब जहाँ पे हमने पकड़ा है इस वाली चेन में, ये देखिए ये हम इस चेन को छोड़ के इसमें डालेंगे और यहाँ से हमने निकाल लिया फंदे को। देखिए तीन फंदे हैं तो तीन फंदे से यहाँ पे हमने दो फंदा और दो फंदे से हमने एक फंदा कर दिया।
यहाँ पे हमने जो स्टार्टिंग में अपनी चेन स्किप की है, उसे भी हम एक डबल क्रोशिया मानते हैं। इस तरह से हमारे यहाँ पे टोटल दो डबल क्रोशिया हो गया है। अब देखिए नेक्स्ट चेन में हम अपनी तीसरी डबल क्रोशिया बनाएंगे। अगली चेन में डाला, फंदे को निकाला है, तीन फंदे हैं तो तीन फंदे से हमने दो फंदा और दो फंदे से हमने एक फंदा कर दिया। फिर हमने इस तरह से किया, ये देखिए अगली चेन में डालेंगे और डालने के बाद हमने यहाँ पे फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीन फंदे से दो फंदा और दो फंदे से एक फंदा कर दिया। फिर हमने डबल क्रोशिया बना ली। फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ पे हम अगली चेन में डालेंगे, यहाँ पे हमने फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीन फंदे से दो फंदा और दो फंदे से हमने एक फंदा कर दिया। इस तरह हम यहाँ सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे अपनी एक रो बना ली है। अब सेकेंड रो किस तरह से बनाएंगे, यहाँ पे अपने वर्क को टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद यहाँ पे देखिए हमने इस तरह से एक दो दो चेन बनानी है। यहाँ पे ऐसे लपेटेंगे, फर्स्ट चेन में ही हमने डालना है, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीन से हमने दो और दो फंदे से हमने एक फंदा कर दिया। देखिए यहाँ पे हमारी दो डबल क्रोशिया हो गई है। फिर यहाँ नेक्स्ट चेन में डालेंगे, फंदे को निकाला, तीन फंदे से दो और दो से एक कर दिया। इस तरह फिर से हम यहाँ पे सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना के अपना ये वाला रो कंप्लीट करेंगे। चलिए करती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए तो हमारी सेकंड रो हो गई है। अब जिस तरह से हमने अपनी सेकंड रो बनाई है उसी तरह से यहाँ पे हम और भी रो बना लेंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर मैं आपको सभी साइज में बता दूंगी कि हमें कितनी कितनी रो बनानी है। ये देखिए हमने यहाँ पे एक दो तीन चार, टोटल चार रो बनाई है। अब पांचवी रो में बनाऊंगी यहाँ पे हाफ डबल क्रोशिया की। किस तरह से बनती है देख लेते हैं। ये देखें सेम रहेगा सब कुछ हमारा, बस यहाँ पे देखिए ये एक चेन हमने बनाई दो चेन की जगह पे। यहाँ पे इसे इस तरह से लपेटेंगे, फर्स्ट चेन में ही हमने डालना है, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों फंदे को एक साथ ऐसे उतार लेंगे। इसे हम हाफ डबल क्रोशिया बोलते हैं। फिर से हमने देखिए इस तरह से लपेटना है, नेक्स्ट चेन में डालना है, फंदे को निकाला, यहाँ से तीनों फंदे को एक साथ उतार लेंगे। फिर हमने इस तरह से लपेटा, अगली चेन में डालेंगे, फंदे को निकाला, इस तरह से उतार दिया। इस तरह से हम यहाँ पे सभी चेन में एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे सभी चेन में बना दिया एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया। अब लास्ट में आपको क्या करना है, इस तरह से एक चेन बनानी है, यहाँ से इसे लंबा करेंगे और लंबा करने के बाद यहाँ से हम इसे कट कर देंगे, हमारी नॉट आ गई। ये देखें इसी तरह से हमें यहाँ पे एक और पट्टी रेडी करनी है पोंचो के लिए। तो चलिए रेडी कर लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे एक जैसी दो पट्टियां बना ली है। अब पहले मैं आपको मेजरमेंट बता देती हूँ सभी साइज के लिए। देखिए हमने यहाँ पे चार रो डबल क्रोशे की और एक रो हमने हाफ डबल क्रोशे की बनाई है, तो टोटल हमारी साढ़े चार रो मानी जाएगी। अब मैं आपको सभी साइज के लिए मेजरमेंट बता देती हूँ। फंदे तो मैंने आपको बता दी कि कितने कितने डालने हैं। अब आप देख लें कि आपको कितनी कितनी यहाँ पे रो बुननी है। तो जीरो साइज के लिए आपको यहाँ पे दो रो बुननी है, एक नंबर के लिए दो आपको डबल क्रोशे की रो और एक हाफ डबल क्रोशे की रो बुननी है। दो नंबर के लिए आपको तीनों रो डबल क्रोशिया की बुननी है। तीन नंबर के लिए आपकी तीन रो डबल क्रोशिया की और एक हाफ़ डबल क्रोशिया की रहेगी। चार नंबर के लिए आपको चार रो डबल क्रोशिया की बुननी है। पाँच नंबर के लिए चार रो डबल क्रोशिया की और एक रो हाफ़ डबल क्रोशिया की रहेगी, जैसे कि हमने यहाँ पे बुना हुआ है। छह नंबर के लिए हमारी पाँचों रो डबल क्रोशिया की रहेगी। सात नंबर के लिए पाँच रो डबल क्रोशिया की और एक रो हाफ़ डबल क्रोशिया की। आठ नंबर के लिए हमारी छह रो डबल क्रोशिया की रहेगी। नौ नंबर के लिए हमारी छह रो डबल क्रोशिया की और एक रो हाफ़ डबल क्रोशिया की। दस नंबर के लिए हमारी सातों रो डबल क्रोशिया की रहेगी। इस तरह से मैंने आपको मेज़रमेंट बता दिया। तो ये तो हमारा हो गया इसका मेज़रमेंट। अब मैं आपको लगे हाथ कैप का भी बता देती हूँ। ये हमारी पोंचो का है और कैप के लिए देखिए मैंने यहाँ पे सेम तरीके से एक पट्टी बुनी है, बस यहाँ पे हमने हाफ़ डबल क्रोशिया नहीं बनानी है। इतनी ही चेन के अंदर हमने एक दो तीन चार रो चार रो बनाई है। हमने हाफ़ डबल क्रोशिया की एक रो नहीं बनाई है। आप यहाँ पे देख लें कि आपको कितनी कितनी रो बुननी है। आपकी चेन उतनी ही रहेगी, सब पैटर्न सेम रहेगा, बस यहाँ पे रो चेंज हो जाएगी। तो आप देखें, अब देखिए हमें यहाँ पे सभी साइज़ के लिए कितनी कितनी रो बनानी है। जीरो साइज़ के लिए हमारी एक रो रहेगी डबल क्रोशे की और एक रो हमारी हाफ़ डबल क्रोशे की। एक नंबर के लिए हमारी दोनों रो डबल क्रोशे की रहेगी और दो नंबर के लिए हमारी दो रो डबल क्रोशे की और एक रो हाफ़ डबल क्रोशे की। तीन नंबर के लिए हमारी तीनों रो डबल क्रोशे की रहेगी। चार नंबर के लिए हमारी तीन रो डबल क्रोशे की और एक रो हाफ़ डबल क्रोशे की। पाँच नंबर के लिए हमारी चारों रो डबल क्रोशे की रहेगी, जैसा कि हमने यहाँ कैप में किया हुआ है। और छह नंबर के लिए हमारी चार रो डबल क्रोशे की और एक रो हाफ़ डबल क्रोशे की रहेगी। सात नंबर के लिए हमारी पांचों रो डबल क्रोशे की रहेगी। आठ नंबर के लिए हमारी पाँच रो डबल क्रोशे की और एक रो हाफ़ डबल क्रोशे की रहेगी। नौ नंबर के लिए हमारी छह रो डबल क्रोशे की रहेगी और दस नंबर के लिए हमारी छह रो डबल क्रोशे की और एक रो हमारी हाफ़ डबल क्रोशे की रहेगी। इस तरह से मैंने आपको कैप का भी मेजरमेंट बता दिया। कैप को हम साइड करते हैं और पहले हम ये पोंचो स्टिच कर देते हैं। बहुत आसानी से आप बना सकते हैं इसे। अब देखिए किसी भी साइज़ के लिए स्टिचिंग ऐसी ही रहेगी। मैंने यहाँ पे सुई में धागा डाला हुआ है। ये हम अपनी पट्टी लेंगे दोनों और एक दूसरे के ऊपर इस तरह से हमने रखनी है। यहाँ से हम इसे स्टिच करेंगे। देखिए इस तरह से हमने रखा और ये यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ से यहाँ, पूरे हम ऐसे वी पे इसे स्टिच कर देंगे। तो देखिए इस तरह से यहाँ साइड से धागे को लगाते हैं और पहले हम साइड में इसे अच्छे से अटैच कर लेंगे। अब देखिए यहाँ हम ऐसे करके थोड़ी लंबी सिलाई लगाते हुए आप आ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि हम इसे कॉर्नर्स पे अच्छे से स्टिच करने वाले हैं। अब देखिए यहाँ कुनाई पे हम आ गए हैं तो यहाँ पे हम इसे अच्छे से सिल देंगे। ये हमें कुनाई पे इसे यहाँ पे देखिए इस तरह से दोनों को पकड़ के और स्टिच कर देना है। ये एकदम सिंपल और आसान सा तरीका है गाइस, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। और अब हम यहाँ से आएँगे ये नीचे, ये देखें यहाँ से इस तरह से हम आएँगे यहाँ नीचे और यहाँ नीचे भी आने के बाद हमने इसे अच्छे से स्टिच करना है। ये देखिए यहाँ पे हम इसे अच्छे से सिल देंगे इस तरह से। ये हमने स्टिच कर दिया। अब यहाँ से हम आ जाएँगे इस साइड, ये कॉर्नर पे अपने, और यहाँ पे भी हमें इसे अच्छे से सिलना है। ये हमने इस तरह से किया और यहाँ पे हम इसे अच्छे से इस तरह से सिल देंगे।
ये हमने दो बार सिल दिया। अब देखिए यहाँ से हम स्टिच करते हुए ऊपर आ जाएंगे, जहाँ से हमने अपनी सिलाई स्टार्ट की थी अब हम वहाँ पे आ गए हैं। ये देखिए ये इस तरह से यहाँ आ गए। यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसे एक नॉट दे देंगे इस तरह से करके, और नॉट देने के बाद इसे हमने बैक पे करना है और अपनी सुई को ऐसे फंसा के बीच में लाएंगे जिससे हमारा धागा साइडों से ना निकल के आए। और यहाँ पे अब हम इसे कट कर देंगे। ये देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा के इसे कट कर दिया। इस तरह से हमारा वी शेप आ गया है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, ये देखिए इस वी शेप से हम अपने फंदों को गिनना स्टार्ट करेंगे। देखिए ये एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात फंदे पे हम इस तरह से मार्क कर लेंगे। ये देखें यहाँ पे हमने मार्क कर लिया। इधर भी गिन देते हैं। ये देखिए ये एक दो तीन चार पाँच छः सात, यहाँ पे भी मार्क कर लेते हैं। ये देखिए ये इस तरह से यहाँ पे मैंने सात सात फंदे पे मार्क किया है। यहाँ पे मैं कॉलर बनाऊंगी। आप देख लें सभी साइज के लिए आपको कितने कितने फंदे पे मार्क करना है। जीरो और एक नंबर के लिए आपको तीन तीन फंदे पे मार्क कर लेना है। दो नंबर के लिए चार फंदे पे, तीन नंबर के लिए पांच फंदे पे, चार नंबर के लिए छह फंदे पे, पांच नंबर के लिए सात फंदे पे, छह नंबर के लिए आठ फंदे पे, आठ नंबर के सात नंबर के लिए नौ फंदे पे, आठ नंबर के लिए दस फंदे पे, नौ नंबर के लिए ग्यारह फंदे पे और दस नंबर के लिए हमने बारह फंदे पे मार्क करना है। अब हम यहाँ पे देखिए अपना बुनाई स्टार्ट करेंगे। ये इस तरह से हमने यहाँ पे अपने हुक को डालना है और हुक को डालने के बाद ये हम अपने सेकंड कलर से यहाँ पे कॉलर बनाएंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पे इस तरह से ले लिया इसे और यहाँ पे इस तरह से फंसा लेंगे। फंसाने के बाद हमें यहाँ पे कॉलर बनानी है। किस तरह से बनाएंगे ये देखिए यहाँ पे ये हमने इस तरह से किया और सबसे पहले हम यहाँ सभी में एक एक चेन बनाएंगे। ये देखिए ये इस तरह से ये एक एक चेन बनाएंगे। एकदम सिंपल और आसान सा तरीका है गाइस, बहुत आसानी से आप इसे बना लेंगे। आप देखें सभी चेन में इस तरह से एक एक बार चेन बनाते हुए आपको आना है। ये चेन बनाने से हमारी कॉलर की फिटिंग बहुत अच्छी आती है और एकदम उभर के आती है। यहाँ देखिए मैंने सभी चेन में एक एक बार बना लिया है। अभी हमारा वी शेप आ गया है, तो वी शेप पे हमें इस तरह से डालना है। यहाँ से हमने ये फंदे को निकाला और ये देखें ये यहाँ पे हमने एक बार बनाया और यही सेम चेन में हम एक और बार बना लेंगे। यहाँ पे आपको सेंटर में दो बार बनाना है। और ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे लपेट लिया, हमें लपेटना नहीं है, डायरेक्ट हमें सिंगल क्रोशिया बनानी है। फिर से बना के दिखा देती हूँ। यहाँ से डायरेक्ट यहाँ पे डालना है। ये फंदे को निकाला और निकालने के बाद इस तरह से हमने बुन दिया, हमने सिंगल क्रोशिया बना ली। अब यहाँ से फिर हम सिंगल क्रोशिया बनाते हुए अपने मार्क तक आएंगे। ये देखिए ये इस तरह से एकदम सिंपल और आसान सा तरीका है गाइस, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। ये देखें ये इस तरह से हम यहाँ पे इसे बुनेंगे। ये ऐसे करके अब हम एंड तक आएंगे, जहाँ तक हमारा मार्क है वहां तक हमने इसे बुनते हुए आ जाना है। ये हमने यहाँ तक इसे बुन दिया। बुनने के बाद आप एक बार ऐसे चेक भी कर सकते हैं कि अगर आपका बराबर ना हो तो आप इसे बराबर कर सकते हैं।
यहाँ से देखिए ये इस तरह से हम चेक कर सकते हैं। तो देखिए मेरा पूरा बराबर आ रहा है, यहाँ पे ये पिंक वाला पिंक वाला मिल जा रहा है आपस में। तो अब यहाँ पे हमारी शुरू हो जाएगी कॉलर की बुनाई। तो कॉलर की बुनाई कैसे हमने करनी है, ये देखिए यहाँ से हमने एक दो तीन, तीन चेन बनाई। देखिए यहाँ पे इस तरह से हम ये दो बार लपेटेंगे, यहाँ सेम चेन में हमने डाला, फंदे को निकाला। देखिए चार फंदे हैं तो चार फंदे में से दो फंदे एक बार, फिर दो फंदे एक बार, फिर दो फंदे एक बार, इस तरह से हमने किया। फिर हम इस तरह से करेंगे, यही सेम चेन में डालेंगे। ये देखें चार फंदे हैं, दो फंदे को एक बार, दो फंदे को एक बार, फिर दो फंदे को एक बार। फिर हमने इस तरह से देखिए अब एक बार करना है, एक बार हमने लपेटा, नेक्स्ट चेन में डालेंगे, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, सबसे पहले एक फंदे को एक बार, फिर दो फंदे को एक बार, फिर दो फंदे को एक बार, इस तरह से हुआ। फिर हमने एक बार लपेटा, नेक्स्ट चेन में डालेंगे और ये देखिए अब हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, ये इस तरह से एक बार और यहीं सेम चेन में फिर से एक बार, ये हो गया। और फिर हम अगली चेन में यहाँ आएंगे और हमें डबल क्रोशिया ही बनानी है। देखिए सभी चेन में एक एक बार बनाते हुए हम एंड तक आएंगे, जो हमारा सेंटर वी वाला हिस्सा है वहाँ तक आना है। ये इस तरह से सभी चेन में एक एक बार बनाते हुए अपने वी वाले हिस्से पे आ जाएंगे। और वी ये देखिए जो हमारा वी वाला हिस्सा है यहाँ पे हमने एक ही चेन में दो बार जो बनाया था उसमें अब हम दो में चार करेंगे। ये देखें क्योंकि यहाँ से हमारी गोलाई आती है कॉलर की, तो ये देखिए ये एक बार हमने बनाया और यहीं सेम चेन में डाल के हमने एक बार बना लिया। ये हमारा फर्स्ट चेन में हो गया। अब ये सेकेंड चेन में भी हमने देखें एक बार बनाया और यहीं सेम चेन में डाल के हमने एक और बार बना लिया। ये इस तरह से हो गया। अब देखिए यहाँ पे हमें नेक्स्ट चेन में एक बार बनाना है, ये हमने एक बार बनाया, फिर यहाँ अगली चेन में हमने एक बार बनाया, डबल क्रोशिया हम बना रहे हैं। अभी देखिए यहाँ पे एक दो तीन बाकी है, तो लास्ट वाले तीन में ही हमने अपना बढ़ाया था। ये देखें अभी हमारा लास्ट का तीन रह गया है, तो इसमें हमने दो बार अपना डबल क्रोशिया बना लेना है। ये एक बार हुआ और यही सेम चेन में हमारा एक और बार बनेगा। ये देखें ये हो गया, ये हमने यहाँ पे दो बार बना लिया है। अब अगली चेन में हमने किस तरह से बनाना है, जैसे हमने उधर बनाया था सेम वैसे ही बनेगा। देखिए एक बार हमने लपेटा, नेक्स्ट चेन में डालेंगे, तीन फंदे हैं, सबसे पहले एक फंदे को एक बार, फिर दो फंदे को एक बार और फिर दो फंदे को एक बार। फिर हमने इसे इस तरह से दो बार लपेटा। अब अगली चेन में डालेंगे, इसमें देखें तीन फंदे हैं, सबसे पहले एक फंदे को एक बार, फिर दो फंदे को एक बार, फिर दो फंदे, सॉरी मैंने एक फंदे को कर दिया, हमने डायरेक्ट दो दो फंदे को करना था। ये देखें ये इस तरह से करेंगे, दो बार लपेटेंगे और देखिए चार फंदे हैं तो दो फंदे को एक बार, दो फंदे को एक बार, दो फंदे को एक बार। फिर हमने इसे लपेटा, यहाँ पे चार फंदे हैं तो दो फंदे को एक बार, फिर दो फंदे को एक बार, फिर दो फंदे को एक बार। और स्टार्टिंग में हमने जो तीन चेन बनाई थी वो भी बना लेते हैं। देखें एक दो तीन, तीन चेन बनाने के बाद हमने इसे यहाँ पे ऐसे स्लिप स्टिच से जोड़ देना है। ये देखें, और जोड़ने के बाद यहीं से हम नॉट लगा के इसे कट कर देंगे।
ये हमने यहाँ पे इसे कट कर दिया। ये कुछ इस तरह का आया है। ये देखिए, ये यहाँ से ऐसे कॉलर आ जाएगी। आप चाहें तो इसे थोड़ा सा और बड़ा कर सकते हैं। ये देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ। हल्का सा हम बड़ा करेंगे तो यहाँ पे और अच्छी सी फिनिशिंग आएगी। तो बड़े करने के लिए ये देखिए, ये सीधी साइड आएगी आपके कॉलर की। तो यहाँ से हम इस तरह से ऐसे बुनेंगे। यहीं पे हमने अपने ऊन को लगा लेना है। ये देखिए, यहाँ पे इस तरह से अपने ऊन को लगाएंगे। अगर छोटे साइज में आप बना रहे हैं तो इतना ही करके छोड़ दें। छोटे साइज का मतलब हो गया तीन नंबर, दो नंबर, एक नंबर और ज़ीरो नंबर। और उससे अगर बड़े साइज के लिए आप बना रहे हैं तो इस तरह से आप कर लें, जैसे मैं यहाँ पे करने जा रही हूँ। ये देखें, यहाँ पे इस तरह से हमने इसे किया। यहाँ पे हमने एक, दो, दो चेन बनाई और अब देखिए फर्स्ट चेन में हमने इस तरह से डालना है, फर्स्ट चेन में ही डालना है और यहाँ से हमने इसे फंदे को निकालना है। यहाँ पे हमने चेन बनाई थी तो ये थोड़ी सी टाइट होती है। ये देखिए हमने निकाला, तीनों फंदे को एक साथ हमने बुन दिया। फिर हमने इस तरह से किया, अगली चेन में डालेंगे, फंदे को निकाला, तीनों फंदे को एक साथ बुन दिया। फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ पे अगली चेन में डालेंगे, हमने फंदे को निकाला, तीनों फंदे को एक साथ बुन दिया। ये देखें, ये हम हाफ डबल क्रोशिया बना रहे हैं इसके ऊपर। हमने यहाँ से निकाला, तीनों फंदे को एक साथ बुन देंगे। ये देखिए, ये हमारी हाफ डबल क्रोशिया बन रही है, ये इस तरह से। ये देखिए, ये हमने थोड़ी दूर बना लिया। अब देखिए ये बैक का, का ये देखिए अब थोड़ा सा बैक का हिस्सा आ रहा है, तो यहाँ पे हमने सिंगल क्रोशिया बनानी है। ये इस तरह से बुन देना है। हाफ डबल क्रोशिया नहीं बनाएंगे हम, सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, जिससे हमारी कॉलर पीछे से पतली हो जाए और आगे से चौड़ी हो जाए। अब ये देखिए, ये हमारा वी वाला हिस्सा आ गया है, यहाँ एकदम सेंटर वाला। तो इसमें हमने सिंगल क्रोशिया दो बार बना लेनी है। ये देखें, ये हमने एक बार बनाई और यहीं में डाल के हम एक और बार बना देते हैं। अब ऐसे हम फिर इधर थोड़ी दूर बनाते हुए चलेंगे। ये देखें, ये इस तरह से सिंगल क्रोशिया बनाएंगे हम। और अब यहाँ पे जितनी भी चेन बची है, ये देखें, इसमें हम अपनी फिर से वही डबल क्रोशिया बना देंगे, हाफ डबल क्रोशिया सॉरी। ये देखें, ये इस तरह से हमने हाफ डबल क्रोशिया बना दी। इस तरह की कॉलर बनाना बहुत ईजी होता है गाइस, बहुत ईजी, बहुत आसानी से आप बना सकते हैं। ये देखें, यहाँ से हमने इसे फिर से किया, यहाँ से डाला और ये हमने हाफ डबल क्रोशिया बुन दी। फिर हमने किया हाफ डबल क्रोशिया बुन दी। ये देखें, एकदम सिंपल और आसान तरीके से आप बहुत ही खूबसूरत सी पोंचो बना सकते हैं। ये हमने यहाँ से कर दिया। लास्ट वाले में हमें दो बार बनाना है। ये हमने बनाया, यहाँ से अब हम नॉट लगा के इसे कट कर देंगे।
ये देखिए ये हो गया। अब हमारी कॉलर थोड़ी सी चौड़ी हो गई पहले से, ये देखिए ये इस तरह से हो गई। जब यहाँ पे हम ऐसे अब इसे स्टिच करेंगे, ये देखें तो ये हमारा अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ से हमें इसे इस तरह से स्टिच कर देना है। तो ये देखिए कितने अच्छे से हमारी कॉलर यहाँ पे आ गई है। तो चलिए अब मैं यहाँ पे इसे आगे से स्टिच करती हूँ। पहले हम यहाँ से सारे धागे को कट करके हटाते हैं। ये देखिए ये हमारी यहाँ से कॉलर बन गई है। अब हम इसे स्टिच करेंगे। इस बार हमारी स्टिचिंग में थोड़ी सी चेंज हो गई। ये देखिए यहाँ पे ऐसे हमें इसे सेट करना है, चाहे आप किसी भी साइज के लिए बना रहे हो। यहाँ पे ऐसे सेट करने के बाद हम इसे यहाँ से यहाँ और फिर यहाँ से यहाँ इतनी दूर से लेंगे, पूरा ये ऊपर हमें नहीं स्टिच करना है। ये देखें, जिससे हमें कान्हा जी को पहनाने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो, आसानी से आ जाए। सबसे पहले यहाँ से अच्छे से हम लॉक करेंगे। ये देखें थोड़ा सा यहाँ से अच्छे से हम इसे स्टिच कर देते हैं। फिर बीच वाला हम सेम वैसे ही थोड़ी सी लंबी सिलाई के साथ सिलते जाएंगे और फिर हम इसे एंड में वैसे ही स्टिच करेंगे जहाँ पे हमारी कोनाई आएगी। अभी देखिए हम इस कोनाई पे आए हैं तो यहाँ पे हमें इसे अच्छे से स्टिच कर देना है। ये देखिए ये इस तरह से सिकन नहीं आनी चाहिए हमारी कहीं से। ये हमने स्टिच कर दिया। अब यहाँ से यहाँ करेंगे और फिर नॉट लगा के कट कर देंगे। ये देखिए यहाँ पे हमारी इस तरह की पोंचो आ गई है, बहुत ही खूबसूरत लग रही है और कॉलर भी देखिए आप कितनी अच्छी आई है, पहनाने पे भी बहुत सुंदर लगेगी। अब हम बैक साइड से इसके बॉर्डर पे डिजाइनिंग करेंगे। तो कहीं से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ये देखिए ये इस तरह से यहाँ पे अपने ये पिंक कलर वाले ऊन को इस तरह से फंसाएंगे और एकदम सिंपल और आसान तरीके की बॉर्डर है, बहुत आसानी से आप बना सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे हमने एक दो दो चेन बनाई, दो चेन बनाने के बाद इस तरह से करेंगे और यहीं सेम चेन में हमने डाल के इसे, ये देखें ये एक बार हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाई, फिर यहीं पे सेम चेन में हमने डाला, ये हमने दो बार हाफ डबल क्रोशिया बनाई, फिर हमने यहीं पे सेम चेन में डाला और ये हमने तीन बार हाफ डबल क्रोशिया बनाई। अब देखिए कि ये इसे हम थोड़ा सा आगे ले आके इसे स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। ये इस तरह से हमने इसे जोड़ दिया और फिर हमने यहाँ पे देखें एक दो दो चेन बनाई और यहाँ पे हमने इस तरह से डाला, तीनों फंदे को एक साथ बुन दिया। ये हमने एक बार बनाया हाफ डबल क्रोशिया, फिर हमने किया ये हमने दो बार बनाया, फिर हमने किया ये हमने तीन बार बनाया और देखिए यहाँ पे हम इसे थोड़ा दूर आके आगे स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। ये देखिए ये इस तरह से हमारा बॉर्डर आएगा। ऐसे हमें अपने पूरे यहाँ से लेके और ये पूरा फ्रंट से आते हुए यहाँ से और यहाँ तक फिर यहाँ पे बुन देना है। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमारी पोंचो रेडी हो गई है। अब हम क्या करेंगे, इस पे एक छोटा सा फ्लावर बना के लगाएंगे। आप देखिए हमने बैक साइड से भी सेम डिजाइन बनाया है और फ्रंट साइड से भी हमारा एकदम सेम डिजाइन है। अब यहाँ पे हमें एक छोटा सा फ्लावर किस तरह से बनाना है, ये देखिए ये हम इस तरह से चेन बनाएंगे। मैंने आपको जैसे लूप बना के चेन बनाना बताया है, आप उस तरह से बना सकते हैं, ये इस तरह से भी बना सकते हैं आप चाहें तो। ये देखिए यहाँ पे हमने ये एक ये दो और ये तीन। हमने यहाँ पे तीन चेन बनाई। अब इसे हम अपनी फ़र्स्ट चेन से स्लिप स्टिच की हेल्प से जोड़ लेंगे। ये देखिए यहाँ पे हमने इसे इस तरह से जोड़ दिया और जोड़ने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक दो, हमने यहाँ पे देखें दो इस तरह से चेन बनाई, यहाँ से ऐसे लेंगे और ये जो हमारा एकदम छोटा सा हमने एकदम सर्कल बनाया हुआ है इसमें हमने डालना है अपने हुक को और डालने के बाद हम इस तरह से यहाँ से निकालेंगे। देखिए तीन फंदे हैं, ये हमने यहाँ पे हाफ डबल क्रोशिया बना देनी है। हमने यहाँ पे एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनाई, अब फिर सेम चेन में डालेंगे यहाँ पे हमारा जो छोटा सा सर्कल है, फिर हमने यहाँ से निकाला और फिर हमें यहाँ पे हाफ डबल क्रोशिया बुन देनी है। इस तरह से हम इसके अंदर टोटल सात आठ बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी आपको। ये देखिए हमने यहाँ पे इसके अंदर टोटल दस बार हाफ डबल क्रोशिया बना दिया। अब यहाँ पे हम इसे स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे तो ये हमारा एक छोटा सा सर्कल रेडी होगा। ये देखिए यहाँ से ऐसे कट कर देते हैं, ये हमने इस तरह से यहाँ पे कट कर देना है। ये हमने कट कर दिया, एकदम ये हमारा छोटू सा सर्कल रेडी हो गया। अब इसके बीच में हम एक हाफ कटी हुई मोती लगा के और इसे यहाँ पे अटैच करेंगे। ये देखिए चलिए मैं यहाँ पे इसे चिपका दूंगी। इसे आप चाहें तो सुविधा की हेल्प से सिल भी सकते हैं, बट आप सिलते वक्त ध्यान दें कि आपको सिर्फ ये एक पकड़ के सिलना है, दोनों पकड़ के नहीं स्टिच करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे इसे लगा लेती हूँ, फिर कैप में बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारी यहाँ पे पोंचो रेडी हो गई है। अब मैं आपको कैप बताती हूँ। तो मैंने यहाँ पे व्हाइट कलर में देखिए एक नंबर की मोती ली हुई है और इसे हम अपनी कैप पे लगाएंगे। किस तरह से लगाना है, सबसे पहले आप यहाँ से धागे को इस तरह से ऐसे फंसा लें। ये देखें ये हमने धागे को फंसा लिया। अब फर्स्ट टाइम में हम यहाँ पे देखिए तीन मोती लेंगे। ये हमने एक ली, ये दो ली और ये हमने तीन मोती, तीन मोती ले ली। अब इसे हम यहाँ पे इस तरह से लगाएंगे। ये देखिए ये एक एक चेन पे हमें लगाना है। ये हमने यहाँ पे इस तरह से लगाया और लगाने के बाद देखिए अपनी जो लास्ट वाली मोती है उससे हम इस तरह से यहाँ से निकाल आएंगे। ये देखिए हमने यहाँ पे निकाल लिया। अब निकालने के बाद अब देखिए अब हमें यहाँ पे दो दो मोती लेनी है हर बार। तो यहाँ पे हमने ये एक मोती ली और ये हमने अपनी दूसरी मोती ली। अब देखिए नेक्स्ट चेन में हम इस तरह से करेंगे और यहाँ पे हम लगा लेंगे इसे। यहाँ से हमें इस तरह से लास्ट वाली मोती से निकाल लेना है। ये देखिए इस तरह से ये लगता जाएगा। फिर यहाँ पे हमें अपनी ये देखिए दो मोती लेनी है और फिर हम यहाँ पे अपनी अगली चेन से इसे लगाएंगे। ये देखिए सभी चेन में हमने एक एक बार करना है। बहुत आसानी से आप बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। ये बस लास्ट वाली मोती से हमने इस तरह से इसे निकाल लेना है। ये देखिए ऐसे करके पूरा हम यहाँ से और यहाँ तक बनाएंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारा यहाँ पे ये रेडी हो गया। हमने यहाँ पे ये मोती लगा दिया। अब हम क्या करेंगे, इसे ऐसे डबल करेंगे और डबल करने के बाद इसे हम स्टिच कर देंगे। यहाँ से ये हिस्सा हमें इस तरह से सिल देना है। ये देखें ऐसे करके सिल सकते हैं हम इसे, यहाँ से ऐसे करके, जिसे हमारी सिलाई ना दिखे।
ये देखें, ये इस तरह से एकदम सिंपल और आसान सा तरीका है, बहुत आसानी से ये कैप बना लेंगे आप, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। और अगर आपके पास यहाँ पे मोती लगाने के लिए नहीं है तो यहाँ पे आप कोई भी वाइट कलर की लेस अटैच कर सकते हैं। और वैसे भी अगर आप कुछ नहीं अटैच कर सकते हैं तो जिस तरह से हमने अपने पोंचो पे बॉर्डर बनाया है आप उस तरह से बॉर्डर भी बना सकते हैं। ये देखें, अब यहाँ पे हम इसे नॉट लगा देंगे और नॉट लगाने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ से इसे इस तरह से इसकी गोलाई पे स्टिच करना है। यहाँ पे हमें इसे पूरा इकट्ठा करना है जिससे ये हमारी कैप का शेप ले ले। ये देखें, एकदम सिंपल और आसान तरीके की कैप और पोंचो दोनों मैंने आपको बताई है। आप ज़रूर अपने कान्हा जी के लिए ट्राई करें। और इसके नीचे आप चाहें तो पैंट बना सकते हैं, तो आपकी पूरी ड्रेस रेडी हो जाएगी। इस तरह से हमने किया, यहाँ पे इसे इसे खींच के टाइट करेंगे। ये देखें, और टाइट करने के बाद हमें यहाँ पे स्टिच कर देना है जिससे ये खुलने के चांसेस ना हो। ये देखें, यहाँ पे हम दो तीन बार अच्छे से सिलेंगे इसे। ये देखें, ये इस तरह से। आप चाहें तो यहाँ पे सेम कलर के धागे से भी सिलें। मैंने यहाँ पे मोती के लिए वाइट कलर ही डाला था तो मैंने वाइट कलर से इसे स्टिच कर दिया। अब मैं यहाँ पे नॉट लगा के कट कर दूंगी। ये हमने नॉट लगा दी, यहाँ से हमने इसे कट कर देना है। ये देखिए, ये कट हो गया। यहाँ से हम इसे ऐसे सीधा कर लेंगे। ये देखिए, कुछ इस तरह का लुक आएगा। बहुत ही खूबसूरत लगती है ये कैप। ये देखिए गाइस, हमने यहाँ पे कैप के ऊपर एक पॉम पॉम लगा दी, यहाँ पे दो बटन लगा दिए और गोपाल जी को इसे पहना दिया है। बहुत ही खूबसूरत लग रही है। आप बैक से भी देखें। और ये पहना के मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखा दिया था। अगर आपने वीडियो वहाँ पे स्किप कर दिया तो आप जाके चेक कर सकते हैं। ये देखें, ये इस तरह से इसका लुक आ रहा है। बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बन के रेडी हो गई है। तो I hope video आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।